Hello friends, welcome to geology aspirant YouTube channel. So आज हम डिस्कस करेंगे stereographic projection के ऊपर, ठीक है। तो आप सभी को projection के बारे में तो पता ही होगा, टर्म सिर्फ यहाँ पर क्या नया है, स्टेरियोग्राफिक, ठीक है। तो उसको भी हम देखेंगे वन बाय वन, हर एक चीज़ देखेंगे डिटेल। और आज जो हम देख रहे हैं stereographic projection, सिर्फ projection के बारे में एक बेसिक चीज़ हम सीखेंगे। मीन्स मतलब इन जियोलॉजी कितने टाइप के प्रोजेक्शंस है, क्या क्या है, किस तरह प्रोजेक्शंस को लिए जाते हैं, प्रोजेक्शंस को क्यों हम यूज करते हैं, उससे क्या हमें बेनिफिट मिलता है, हर एक चीज़ देखेंगे regarding your stereographic projection. But यहाँ पर हम किसी भी मतलब क्रिस्टल सिस्टम का या फिर क्रिस्टल का क्लास का प्रोजेक्ट मतलब क्लास को प्रोजेक्ट यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ projection का एक डिटेल देख रहे हैं, ठीक है। मतलब projection किसको बोलते हैं, क्या है, projection का बेसिक चीज़ देख रहे हैं। आगे अपकमिंग वीडियो में ऑब्वियसली हम इंडिविजुअल क्रिस्टल के क्लास के बारे में देखेंगे projection, ठीक है। तो चलिए फिर बिना देर करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का जो टॉपिक है stereographic projection. अगर दो मिनट के लिए मैं ये टर्म स्टेरियोग्राफिक को रिमूव कर दूँ, ठीक है, इन सिंपल projection हर किसी को समझ में आता है, ठीक है। projection का मीनिंग क्या है, किसी भी चीज़ को प्रोजेक्ट करना, मीन्स किसी भी चीज़ को शो करना, और यू कैन से मैपिंग, ठीक है। लाइक आप अगर अपने ग्रेजुएशन लाइफ में या फिर आप अगर एमएससी कर रहे हो तो आप कभी ना कभी सेमिनार तो दिए होंगे, ठीक है। तो सेमिनार आप जब देते हो तो वहाँ पर आप क्या करते हो, you have a PPT, आपके पास एक पीपीटी आप बनाते हो और वो पीपीटी को आप क्या करते हो, प्रोजेक्ट करते हो। किसके थ्रू से, एक आपके पास रहता है प्रोजेक्टर, ठीक है। प्रोजेक्टर के थ्रू से आप क्या करते हो, प्रोजेक्ट करते हो। मीन्स जो भी आपने एक स्लाइड बनाया इन योर पीपीटी, जो भी आपने यहाँ पर रखा है, जो भी इमेजेस वगैरह जो भी, उसको आपने क्या किया, यू मतलब इस ये आपका सपोज ये एक लैपटॉप है, तो लैपटॉप से आपने, ये आपके पास एक लैपटॉप है तो लैपटॉप में क्या आपका पीपीटी दिख रहा है, तो ये लैपटॉप को आपने किससे कनेक्ट किया, प्रोजेक्टर से। अब प्रोजेक्टर क्या करता है, यहाँ पर से प्रोजेक्ट करता है, जो भी आपका वॉल है या फिर जो भी स्मार्ट बोर्ड है उस पर क्या कर रहा है, ये जो आपने पीपीटी बनाया इसको बिग करके प्रोजेक्ट कर रहा है किस पे, स्मार्ट बोर्ड पे। प्रोजेक्ट करने का काम किसका, प्रोजेक्टर का, ठीक है। प्रोजेक्टर क्या कर रहा है, प्रोजेक्ट कर रहा है, मीन्स एक चीज़ को दिखा रहा है। तो इन सिंपल आपको, आप सभी को projection का मतलब, मतलब प्रोजेक्ट करने का मीनिंग पता ही है। बट यहाँ पर न्यू क्या है, न्यू हमारे लिए ये है कि stereographic projection. तो stereographic projection क्या है, तो इन केस ऑफ जियोलॉजी जब हम बात करते हैं stereographic projection का, तो उसी का मीनिंग होता है कि मैपिंग करना। मीन्स किसी भी एक चीज़ आपको दिया जा रहा है, कोई भी एक चीज़, तो ऑब्वियसली हर एक चीज़ मतलब इन जियोलॉजी अगर आप क्रिस्टल का बात करो, स्ट्रक्चर मतलब स्ट्रक्चरल जियोलॉजी का बात करो, हर एक चीज़ का बात करो, अगर फील्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखते हो, हर एक चीज़ के इसमें रहता है थ्री डी में, ना कि टू डी में, ठीक है। ऑब्वियसली हर एक चीज़ थ्री डी में रहता है, तो थ्री डी को आप जब रिप्रेजेंट करते हो इन टू डी, तो उसी को ही हम बोल रहे हैं stereographic projection. बट क्रिस्टल को जब आप प्रोजेक्ट कर रहे हो, क्रिस्टल किस में रहता है, थ्री डी में, तो उसी थ्री डी के क्रिस्टल को आप अगर टू डी में प्रोजेक्ट करो, टू डी में मीन्स एक पेपर में आप प्रोजेक्ट कर रहे हो क्रिस्टल को, ठीक है। क्रिस्टल का हर एक पैरामीटर दिखा रहा हो, लाइक प्लेन ऑफ सिमेट्री, उसके जितने भी सिमेट्री के ऑपरेशन है, plane of symmetry, axis of symmetry, centre of symmetry, mirror plane, जब हर एक चीज़ आप रोटो इन्वर्सन उसमें क्या कर रहे हो, रिप्रेजेंट कर रहे हो एक पेपर में, जो कि थ्री डी में एक्चुअल में अगर आप सोचो तो वो थ्री डी में है, लेकिन थ्री डी को हम किसमें कर रहे हैं, टू डी में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो उसी थ्री डी के सामान को थ्रू मतलब टू डी में लेके आना या फिर टू डी में दिखाना, टू डी में प्रोजेक्ट करना, that is known as your stereographic projection, okay, in case of your geology. तो उसी को ही हम सिंपल में मतलब projection को in case of geology simple में मैपिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपका एक मतलब बेसिक क्लियर हो गया होगा कि stereographic projection क्या है। तो stereographic is nothing but three D object को हम टू डी में क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो उसी को ही हम बोल रहे हैं stereographic projection. बट क्या projection यहीं पर एंड हो जाता है? नहीं, अभी तो स्टार्ट हुआ है projection का बेसिक, ठीक है। तो प्रो-, मतलब प्रो-, projection हम ऑब्वियसली आप सभी को पता है, इतने दिन से हम किसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, crystallography के ऊपर। हर एक चीज़ हमने crystallography के रिगार्डिंग देखा, क्रिस्टल सिस्टम देखा, कहीं ना कहीं हमने क्रिस्टल के क्लासेस भी देखे। क्रिस्टल के क्लासेस को किस तरह आइडेंटिफाई करना है, मीन्स कितने मतलब लाइक हमने देखा cubic crystal system, tetragonal, hexagonal, orthorhombic, monoclinic and triclinic. हर एक इंडिविजुअल क्रिस्टल सिस्टम के अंदर कुछ कुछ क्लासेस थे, हर एक क्लासेस को हमने देखा, उस मतलब कोई पर्टिकुलर क्लास को किस तरह आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन से क्रिस्टल सिस्टम में बिलोंग कर रहा है, वो भी हमने देखा। तो उसी इंडिविजुअल क्लास को क्या करेंगे हम अपकमिंग वीडियो में projection मतलब प्रोजेक्ट करेंगे, एंड that मतलब process of project is known as your stereographic projection, ठीक है। तो stereographic projection का हेल्प लेके हम क्या करेंगे, आपके क्रिस्टल को प्रोजेक्ट करेंगे इन टू डी। तो projection इन crystallography, तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा crystallography projection का हम किस तरह यूज ले रहे हैं। बट crystallography के projection के ऊपर जाने से पहले, ठीक है, उसके ऊपर भी हम जाएंगे, हम मैं आपको wullf net भी दिखाऊंगा, बटर पेपर भी दिखाऊंगा, ठीक है, किस तरह उसको यूज करके प्रोजेक्ट करते हैं wullf net को, वो भी वो तक मैं दिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन before going to your crystallographic projection, ठीक है, हमें मतलब आज geology स्टूडेंट जानना चाहिए कि geology में projection कितने टाइप के और क्या क्या है और उसको क्यों हम यूज में लेते हैं, ठीक है। तो projection इन geology पहले देखते हैं। तो geology में projection मेनली हमारे पास दो ही टाइप के projection है। मीन्स geology में जो हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं थ्री डी को टू डी में, तो दो टाइप में ही मतलब उसको हमने क्लासीफाई किया या फिर कैटेगराइज किया। तो क्या क्या है, तो projection का हम यूज लेते हैं, एक तो आप स्ट्रक्चरल geology में बोल लीजिए, ठीक है, जिसमें आपका रहता है bed, deep, attitude of beds, ठीक है, वो सब रहते हैं, फॉल्ट, फॉल्ट, लिनिएशन, फोलिएशन वगैरह, ठीक है। तो वो उस वो एक टाइप का हो गया आपका projection. And another one is crystallographic projection, ठीक है। तो दो टाइप के आपके पास projection है इन योर geology, ठीक है। लेकिन अभी हम किसके ऊपर डिस्कस करेंगे, crystallographic projection के ऊपर अपकमिंग वीडियोज में, ठीक है। लेकिन स्ट्रक्चरल projection क्या है वो भी थोड़ा सा मतलब एक शॉर्ट में देख लेते हैं। मीन्स projection को तो हम यूज में ले रहे हैं इन geology, बट वो projection को जो हम यूज में ले रहे हैं या फिर वो जो projection है in geology it's two type, ठीक है। क्या क्या है, स्ट्रक्चरल का projection है एक और crystallography का projection है। और स्ट्रक्चरल के projection को ही हम बोलते हैं equal area projection and उसके बाद जब बात आता है crystallographic projection का, तो उसी को ही हम बोलते हैं इक्वल एंगल projection. देखिए ये टर्म में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। यहाँ पर हम बात करें इक्वल एरिया का, एरिया का बात करें, but in case of crystallography हम यहाँ पर एंगल का बात करते हैं, ठीक है। तो देखिए बाकी सब सेम है, आपको मैं भी सेम ही अभी लगता होगा न्यू न्यू में। देखिए इक्वल है एरिया projection है, इक्वल एंगल projection है, आपको लगता होगा दोनों तो सेम ही है, इक्वल है projection है, मतलब यहाँ पर भी दो टर्म है, यहाँ पर भी दो टर्म, सिर्फ चेंज ही है एरिया और एंगल में, तो ये मतलब कहीं ना कहीं सेम होगा या फिर उतना कुछ डिफरेंस नहीं होगा। नहीं, जब आप फिर डिटेल में जब देखोगे projection तो ये बहुत ज़्यादा ये मतलब क्या डिफर करता है, क्योंकि मतलब यहाँ पर एरिया का बात हो रहा है और crystallography में आपका एंगल का बात हो रहा है, ठीक है। और जब हम उसका नेट भी देखेंगे, लाइक आप जो बोलते हैं wullf net या फिर Schmidt net, तो उस वो आप जब देखोगे तो आपको और भी ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। अपकमिंग वीडियो में वो चीज़ भी हम देखेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना याद रखना है कि स्ट्रक्चरल का जो projection है उसी को ही हम बोलते हैं equal area projection, and in case of your crystallography that is your equal angle projection, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना, जब भी टर्म बात आएगा crystallographic projection का तो हमेशा से आपको माइंड में एक चीज़ सेट रखना है कि यहाँ पर बात होगा इक्वल एंगल का, एंड जब भी टर्म आएगा स्ट्रक्चरल का projection का तो वहाँ पर इक्वल एरिया के बारे में बात होगा, ठीक है। और इसी मतलब projection को हम क्या बोलते हैं, Schmidt net, mean Schmidt net के थ्रू हम क्या करते हैं, इसको प्रोजेक्ट करते हैं। अब Schmidt net क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो Schmidt net क्या है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अपकमिंग वीडियोज़ में। तो अभी के लिए आपको ये याद रखना है कि in geology you have two type of projection, that is structural projection and crystallographic projection. Structural projection को ही हम बोल रहे हैं equal area projection, and crystallographic projection को ही हम बोल रहे हैं इक्वल एंगल projection. और इक्वल एरिया मतलब इक्वल एरिया जो projection है उसी को ही हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, या फिर वो इक्वल एरिया का projection जो हम निकालते हैं किसके हेल्प से, Schmidt net के हेल्प से, ठीक है। बट जब बात आता है इक्वल एंगल projection का और या you can say crystallography projection का, तो उसी को ही हम प्रोजेक्ट करते हैं या फिर यूज़ में लेते हैं wullf net का, ठीक है। अब wullf net क्या है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। wullf net क्या रहता है, यहाँ पर क्या रहेगा, एक मतलब सर्कल रहता है। अब ये सर्कल कहाँ से आया क्या आया वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो उसमें कुछ इस तरह के लाइंस रहते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह के यहाँ पर आपको लाइन देखने को मिलेंगे। तो इस लाइन का हेल्प लेके हम यहाँ पर प्रोजेक्ट करते हैं, और यहाँ पर भी सेम चीज़ रहता है, ठीक है। कुछ इस तरह के आपको मेश टाइप के लाइन देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, ये जो मैं यहाँ पर स्ट्रेट कर रहा हूँ ये कर्व रहता है कुछ इस तरह, ठीक है। यहाँ पर भी ये भी कुछ इस तरह कर्व रहता है, ठीक है। ये आपको मैं दिखाऊंगा, ठीक है, नो डोंट वरी। तो लेकिन यहाँ पर ये जो एंगल रहते हैं इनके बीच में जो भी इंडिविजुअल लाइन्स है तो उनके बीच में जो एंगल रहेंगे वो इक्वल रहेंगे, बट यहाँ पर एंगल इक्वल नहीं रहेगा। यहाँ पर जो एरिया रहेगा इनके बीच में जो इंडिविजुअल एरिया बन रहा है मेश लाइक जो दिख रहा है आपको, तो इंडिविजुअल एरिया क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, ठीक है।
तो इसी को ही हम बोलते हैं Schmidt net और wullf net, वो आगे हम उसका मतलब मतलब देखेंगे नेट को भी, ठीक है। तो Schmidt net क्या है, चलिए फिर समझते हैं। Schmidt, पहला बात तो Schmidt net टर्म आया मीन्स आपको समझ जाना है कि यहाँ पर बात हो रहा है स्ट्रक्चरल जियोलॉजी का। स्ट्रक्चरल जियोलॉजी का बात होता है मीन्स इक्वल एरिया projection का हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, Schmidt net also called equal area stereo diagram, ठीक है। Schmidt net को ही हम क्या बोलते हैं, इक्वल एरिया स्टेरियो डायग्राम, क्योंकि ये देखिए हम जो स्टार्टिंग में ही हमने बोला stereographic projection, तो स्टेरियोग्राफिक जो हम projection बना रहे हैं या फिर प्रोजेक्ट, projection किसको बोल रहे हैं, प्रोजेक्ट करने का प्रोसेस को ही हम क्या बोल रहे हैं, projection. मीन जो भी चीज़ हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसी को ही तो हम बोल रहे हैं ना, after projecting you can say this is your projection, ठीक है। तो projection पहले जो हम टर्म लगा रहे थे स्टेरियोग्राफिक, तो स्टेरियोग्राफिक क्या था, तो वो ये यही जो एक मतलब आपको दिख रहा है इसी को ही हम बोल रहे थे stereo net, ठीक है। तो इसी के वो हेल्प से हम क्या कर रहे थे, प्रोजेक्ट कर रहे थे, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं stereographic projection, ठीक है। ये क्या है, stereo net है, और stereo net का हेल्प से हम क्या कर रहे थे, प्रोजेक्ट कर रहे थे, तो इसीलिए हम उसको क्या बोल रहे थे, स्टेरियोग्राफिक, ठीक है, stereographic projection. But in case of crystallography वो stereo net को हम क्या बोलेंगे, Wulff net. But in case of structural geology उसी stereo net को हम क्या बोलेंगे, Schmidt net. और ये मतलब ये दोनों का मीनिंग बहुत ज़्यादा अलग है, क्योंकि यहाँ पर बात होगा इक्वल एरिया का, यहाँ पर बात होगा इक्वल एंगल का, ओके। तो Schmidt net क्या है, इक्वल एरिया मतलब Schmidt net. देखिए Schmidt net क्या है, जो हमने यहाँ पर देखा Schmidt net को ही हम बोलते हैं इक्वल एरिया स्टेरियो डायग्राम, इसको स्टेरियो डायग्राम भी बोला जाता है, इसीलिए तो हम बोल रहे हैं stereographic projection. projection को हम की मतलब कैसे कर रहे हैं, स्टेरियो डायग्राम का हेल्प से, और स्टेरियो डायग्राम का हेल्प ले रहे हैं, इसीलिए हम बोले स्टेरियोग्राफिक, ओके। और इसी स्टे मतलब इक्वल एरिया स्टेरियो डायग्राम को ही बोला जाता है Schmidt net, used in structural geology, और इसी को इसी को स्ट्रक्चरल जियोलॉजी में यूज किया जाता है फॉर ओरिएंटेशन एनालिसिस, ठीक है। When area is meant to be preserved for a statistical parameter. तो हाँ, स्टेरियो डायग्राम जो है और मतलब Schmidt net और you can say equal area stereo diagram, उसको हम यूज में कब ले रहे हैं, स्ट्रक्चरल जियोलॉजी का जब भी हम ओरिएंटेशन का एनालिसिस करते हैं कोई भी एक एरिया का, ठीक है, तभी हम मतलब यूज करते हैं Schmidt net. और Schmidt net क्या है, use projection on to the lower hemisphere, ठीक है। और ये जो ये ये चीज़ आपको याद रखना है कि लोअर हेमिस्फीयर में ही ये मतलब प्रोजेक्ट होता है, या फिर लोअर हेमिस्फीयर को ही हम यूज करके प्रोजेक्ट करते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर लोअर हेमिस्फीयर क्या है ये भी चीज़ आपको मैं बताऊँगा, सिर्फ वीडियो को एंड तक देखिए, हर एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। तो आपको अभी याद क्या रखना, in geology you have two type of projection, structural and crystallographic. In case of structural आपके पास Schmidt net है, ठीक है, उसी को आप बोल रहे हो स्टेरियो डायग्राम फिर stereo net. और in case of crystallographic projection you have Wulff net, Wulff net को ही आप बोलते हो इक्वल एंगल projection. और जब बात आता है Schmidt net का तो वो यूज में लिया जाता है स्ट्रक्चरल जियोलॉजी के लिए, किस ओरिएंटेशन एनालिसिस करने के लिए कोई भी बेड का। और वहाँ पर हम क्या करते हैं, लोअर हेमिस्फीयर में मतलब use projection on to the lower hemisphere, lower hemisphere को ही यूज करके हम प्रोजेक्ट करते हैं। अब लोअर हेमिस्फीयर टर्म क्या है वो भी हम देखेंगे, ठीक है।
Then you have wullf net, ठीक है। अब wullf net क्या है, अब लोअर हेमिस्फीयर क्या है, इससे पहले जो हमने देखा Schmidt net में वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। उससे पहले थोड़ा सा देखते हैं wullf net क्या है। wullf net क्या था, crystallography में हम यूज़ कर रहे थे, उसी को ही हम बोलते हैं इक्वल एंगल projection. ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। Wulff net also called equal angle stereo diagram is used in crystallography when angle are meant to be preserved, ठीक है। एंगल जब हम मेजर करते हैं फिर एंगल को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, थ्री डी के सामान को टू डी में जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो एंगल को भी हमें लेके आना है ना, तो एंगल को लेके आने के लिए हम यूज करते हैं इक्वल एंगल projection और you can say equal area stereographic diagram, उसी को आप बोल रहे हैं wullf net. Okay, for crystallography and core analysis projection is done on to both the upper and lower hemisphere. इससे पहले हमने देखा था Schmidt net में क्या लोअर हेमिस्फीयर में ही सिर्फ हमारा काम हो रहा था या फिर हम यूज कर रहे थे लोअर हेमिस्फीयर को, but in case of crystallography wullf net में आप क्या करोगे, अपर एंड लोअर दोनों हेमिस्फीयर को आप यूज़ में लेके आओगे, मीन्स दोनों हेमिस्फीयर का यूज़ करके ही आप प्रोजेक्ट कर सकते हो कोई भी ऑब्जेक्ट को। ओके, ऑब्जेक्ट मीन्स यहाँ पर क्रिस्टल का बात हो रहा है। ओके, तो अब यहाँ पर जो अपर हेमिस्फीयर लोअर हेमिस्फीयर ये क्या है, चलिए उसको देखते हैं। तो टर्म में ही देखिए हेमिस्फीयर है, ठीक है, मीन्स हेमिस्फीयर, स्पीयर क्या रहता है आप सबको ही पता है स्पीयर, ठीक है, ये है sphere, hemi means half, sphere का हाफ को ही हम क्या बोल रहे हैं, हेमिस्फीयर। तो अब ये कंसेप्ट क्या है, ये स्पीयर क्या है, हेमिस्फीयर क्या है, तो चलिए फिर मैं आपको बताता हूँ। तो ये है आपका एक स्पीयर। तो यहाँ पर होता क्या है, जब भी हम प्रोजेक्ट करते हैं तो हम कुछ इस मतलब suppose you have a crystal, तो यहाँ पर मैं क्रिस्टल रखता हूँ रैंडमली, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आए। तो आपके पास एक क्रिस्टल है, तो हम क्या करते हैं, ये क्रिस्टल को मतलब आपको इमेजिन करना पड़ता है कि कुछ इस तरह क्रिस्टल है जो कि स्पीयर के अंदर एक स्पीयर है आपके पास जो कि इंटीरियर पार्ट से वो क्या है, होलो है, ठीक है। और उसके अंदर आपको एक क्रिस्टल रखना है और वो क्रिस्टल का सेंटर और स्पीयर का सेंटर इक्वली मैच करना चाहिए, ठीक है। देखिए अभी अगर आपको स्पीयर दिख रहा है तो कुछ इस तरह उसके अंदर रहेगा। तो जब हम ये स्पीयर को अगर कट करते हैं या अगर आप इसको कट करते हो तो ऑब्वियसली यहाँ पर कुछ क्या बनेंगे, एक्सिस आपको दिखेंगे। लाइक यहाँ पर आप जब देख रहे थे क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम में आपके पास था ना थ्री एक्सिस, तो ये सब चीज़ हम बाद में देखेंगे। तो सिर्फ आपको मैं स्पीयर हेमिस्फीयर देखता हूँ, इसके बाद और एक वीडियो आएगा बेसिक के ऊपर, तो उसके अंदर हम देखेंगे किस तरह हम प्रोजेक्ट करते हैं, क्या करते हैं, हर एक चीज़ देखेंगे। तो हाँ, यहाँ पर मैं आपको समझा रहा था स्पीयर, स्पीयर क्या है। तो देखिए ये दिस इज योर स्पीयर, ठीक है, ये टोटल एक स्पीयर है। और हम जब projection करते हैं तो स्पीयर के अंदर ही एक क्रिस्टल को है बोल के हम इमेजिन करते हैं और उसी के थ्रू फिर हम दिखाते हैं जो भी चीज़ हमें प्रोजेक्ट करना है। तो इसको हम बाद में देखेंगे। तो ये स्पीयर है और स्पीयर का हाफ को हम क्या बोलते हैं, हेमिस्फीयर। तो देखिए ये भी हाफ है, ये भी, तो आप ये क्या हो गया आपका अपर हेमिस्फीयर, ये पार्ट जो रहेगा this is your upper hemisphere and the lower part is your lower hemisphere. तो देखिए this is your upper hemisphere and this is your lower hemisphere, ठीक है। तो ये अपर हेमिस्फीयर का ये क्या है, कर्व्ड सरफेस है, और ये क्या है, सर्कुलर सरफेस है। Like that this is your circular surface in case of lower hemisphere, ठीक है, और this is your curved surface. Okay, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इससे पहले जो हमने देखा था Schmidt net देखा था, या फिर जिसको ही हम बोले थे equal area projection. Schmidt net में हमने क्या देखा था, वहाँ पर हम यूज में किसको लेते हैं, लोअर हेमिस्फीयर। मीन्स जब भी हम crystallography में देखेंगे तो लोअर हेमिस्फीयर को यूज करके ही हम प्रोजेक्ट करेंगे। तो ये जो wullf net अभी हम बोल रहे थे या फिर Schmidt net, तो वो है क्या, तो वो न, वो दिस इज नथिंग बट, मतलब वो क्या है, nothing but this this circular section, ठीक है। वो क्या था, यही सर्कु-, सर्कुलर सेक्शन को ही हम बोल रहे थे Schmidt net, ठीक है। अब ये सर्कुलर सेक्शन क्या है, कैसे है, यहाँ पर किस तरह के लाइन रहेंगे वो आगे हम देखेंगे। तो इसी सर्कुलर सेक्शन को ही हम बोल रहे थे wullf net और you can say Schmidt net. But wullf net का कंडीशन अलग था, वहाँ पर हम बात करेंगे इक्वल एरिया का, but in case of sorry wullf net में हम बात करेंगे इक्वल एंगल का, ठीक है, not equal area. But in case of Schmidt net वहाँ पर हम बात करेंगे इक्वल एरिया का, ओके। तो बस यही मतलब ये जो सर्कुलर सेक्शन है इसमें ही लाइंस वगैरह ड्रॉ रहते हैं और उसी लाइन वगैरह के अकॉर्डिंग हम फिर यहाँ पर प्रोजेक्ट करते हैं। तो आई होप आपको मतलब समझ में आ गया होगा कि stereographic projection क्या है, उसका एक बेसिक आपको आ गया होगा कि crystallography में जब भी हम मतलब स्टेरियोग्राफिक डायग्राम का यूज करेंगे तो उसी को ही मतलब हम बोलते हैं wullf net और उसी को ही हम बोलते हैं इक्वल एंगल projection, ओके। कुछ भी डाउट हो कमेंट कर दीजिए, अगर नहीं भी समझ में आया कमेंट सेक्शन में बताइए और एक बार इसको एक्सप्लेन करने को ट्राई करेंगे, ठीक है। क्योंकि जो न्यू है उनको ऑब्वियसली थोड़ा सा दिक्कत आता है, बट आप इंटरनेट वगैरह में थोड़ा सा इमेजेस वगैरह सर्च कीजिए, अपर हेमिस्फीयर क्या है, लोअर हेमिस्फीयर क्या है, projection क्या है, crystal projection क्या है, Schmidt net क्या है, wullf net क्या है, तो आपको मतलब एक बेसिक समझ में आ जाएगा। फिर भी अगर नहीं समझ में आता तो सिर्फ कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, फिर से और एक बार इसको एक्सप्लेन करने को ट्राई करेंगे। Thank you for watching.